हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और अब आपकी जो मैंने कहा था यानी कि आज से हम क्वेश्चन आंसर यानी कि क्वेश्चनों की तैयारी करेंगे। साइको का हमने ज़्यादातर सारे चैप्टर कवर कर लिए हैं, चौथे चैप्टर तक आ चुके हैं। अब आपका देखना है कि कितना आपको पढ़ा है, वह याद है कि नहीं है। और अगर थ्योरी पार्ट से भी याद ना हो तो क्वेश्चनों से आपको अपने सवालों को हल करना है और उस चीज़ को याद करना है, क्योंकि थ्योरी तो वहाँ लिखनी नहीं है कि कहानी बनाई और लिख दिया। हमें क्या करना है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चनों को हल करना है। तो आप ही के लिए देखिए, अगर आप अब डर के हारेंगे और ये सोचेंगे कि मैं कुछ नहीं कर सकता, कठिन परिश्रम से सफलता मिलती है, यानी कि कठिन सफल परिश्रम से ही सफलता मिलती है। अगर परिश्रम नहीं करोगे सफलता कैसे मिलेगी? आलस्य से क्या है पराजय और अहंकार से कठिनाई, यानी कि अब आप परिश्रम नहीं करोगे तो क्या मिलेगा? ठेंगा। यानी कि अगर आप परिश्रम नहीं करोगे तो ठेंगा मिलेगा। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ परिश्रम करना ही जारी रखिए। और आपको पता है हम किसकी तैयारी कर रहे थे, KVS के pedagogy की। भाई pedagogy आपके dsssb में भी आती है और सब जगह आती है। तो हम ये क्या करना है, अभी हम चल रहे हैं kvs की तैयारी में। फिर जब नई किसी का हमें चैलेंज मिलेगा यानी कि हमारे पेपर आएगा तो हम उसकी तैयारी करेंगे। अब आपको क्या करना है, जो पहली यूनिट है अंडरस्टैंडिंग द लर्निंग या फिर उस तरह के क्वेश्चन है, तो उसका भी आपको मूल्यांकन आज पता चल जाएगा कितने आप पानी में हैं। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन है आपके सामने कि क्या, और इसमें जितने क्वेश्चन मैं कराऊंगा ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कराऊंगा, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन अगर आप करोगे तभी आपका माइंड फ्रेश होगा। यानी कि अब आपको विम बार में यानी कि विम बार ज़्यादा लेना है और बर्तनों को अच्छी तरह से घिस घिस कर घिस घिस कर चमका देना है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, किसकी शिक्षण में यानी कि किसकी शिक्षण में सामाजिक संवाद से ज़्यादा रुचि थी, यानी कि ये पूछ रहा है क्या, ये क्या पूछ रहा है भाई, सामाजिक संवाद की जहाँ भी बात आ जाए और उसमें क्या हो ज़्यादा रुचि, ये वर्ड याद रखना और कुछ भी छोड़ दो, आगे की छोड़ दो, तो सीधे सीधे आंख बंद करके लगा देना वाइगोत्स्की, ठीक है। याद रखना चॉम्स्की, पियाजे, गार्डनर कोई नहीं होगा, सीधे सीधे आपका होगा सामाजिक संवाद में ज़्यादा रुचि किसकी थी, वाइगोत्स्की थी। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो क्या कह रहा है, बच्चे स्थिति को परिवर्तनशील मानते हैं, कठिनाई की पहचान करते हैं और तय करते हैं कि इसके बारे में क्या करना है। इस विशेषता को क्या कहते हैं, जल्दी बताइए।
समस्या केंद्रता समानता करना, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन। भाई अब आप यहाँ सोचोगे, देखिए पहले हम समस्या केंद्रित समान यानी सामना करना, ठीक है। अब बच्चे ये सोचेंगे समस्या केंद्रित सामना करना और भावना केंद्रित सामना करना, ये दोनों वाले ज़्यादातर आप आंसर लगाते हो, यानी सामना करना, सामना करना भावनाओं के साथ भी और समस्या के साथ भी। आप बच्चे लगा दोगे इसका आंसर बिल्कुल गलत है। क्यों गलत है? प्रत्येक बच्चे की स्थिति का समझने का, परिवर्तनशील करने का, कठिनाई की पहचान करने का, भय को करने का, और ये सब चीज़ें आपको पता ही है सबकी क्या होती है, अलग-अलग होती हैं, तो उसी को ध्यान में रखते हुए ये होता है। और सक्रिय में आपको पता है सात साल से ग्यारह साल का बच्चा, यानी कि ये किस चीज़ के टाइम की बात हो रही है, सात से ग्यारह साल के बच्चे की बात हो रही है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कह रहा है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर तीन है, देखिए आप ये पढ़िए। नींद के प्रतिरूप के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह बढ़ती हुए वर्ष में बढ़ती है, यानी कि क्या कह रहा है, बढ़ते हुई वर्ष में बदलती है, ठीक है। पहला क्या कह रहा है, ये बढ़ती हुई वर्षों में बदलती है। दूसरा क्या कह रहा है, बच्चे बिस्तर पर जाने से रोकने के विस्तार में दिनचर्या, यानी कि इसमें आंसर क्या होगा जल्दी बताइए। आपके सामने क्वेश्चन का आंसर दिया गया है तो बताइए क्या होगा इसका आंसर। भाई इसका आंसर हो जाएगा दोनों, यानी कि दोनों ही अप्रोप्रिएट इसके आंसर हैं। चलिए अब क्वेश्चन में पढ़ूंगा सीधे, आपको आंसर देखकर आपको आंसर अपने मन में सोचना है और अपना कमेंट सेक्शन को भर देना है, ठीक है। कमेंट सेक्शन में कोई स्पैम कमेंट मत करना, ओनली फॉर आंसर, ठीक है। साथी समूह में मित्र और सहभागिता का विकास डैश आयु के दौरान बढ़ता है, तो बताइए किस दौरान बढ़ता है, जल्दी बताइए। भाई आपने ये जो उम्र सुनी है छः से बारह, इसमें आएगा आपका आंसर, यानी कि साथी समूह में मित्रता और सहभागिता, कोऑर्डिनेशन। आपने देखा होगा कि छोटे छोटे बच्चे कहते हैं ले मेरी पेंसिल ले ले, ये इस तरह, वो भी सिर्फ अपने मित्र को देता है और किसी को नहीं देता। अगर उससे कोई ये कहता है कि पेंसिल दे दो, कहूँ मैं क्यों दूँ, इस तरह की बात करता है। तो ये सब चीज़ें ध्यान रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच क्या कह रहा है, युवा व्यवस्था चलिए क्वेश्चन नंबर पाँच देखते हैं। युवा वयस्कता को कोशिश करने वाले विश्वा दशा के रूप में किसने लेबल किया है? तो ये किसने लेबल किया है? ये इस तरह का अटपटा क्वेश्चन है तो कहीं ना कहीं असिस्टेंट टीचर वाला ही पेपर होगा कोई ना कोई, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन ज़्यादातर के वी में पूछे नहीं जाते। तो इसका आंसर होगा शे एंड को। चलिए आगे देखते हैं question number six. Question number six क्या कह रहा है, देखिए आपके सामने है, जल्दी बताइए। क्वेश्चन नंबर छः क्या कह रहा है, जननशीलता बनाम ठहराव किस अवस्था में है? ये भी ऐसे ही क्वेश्चन होगा असिस्टेंट टीचर वाला। हाँ असिस्टेंट टीचर वाला क्वेश्चन है, ये भी इसका आएगा मध्य वयस्कता। ठीक है, तो ध्यान रखना। ये क्वेश्चन इसलिए डाले गए हैं, मैंने बोल के डलवाए थे क्योंकि आपको पता चल जाए कि अगर आप केवी की तैयारी नहीं करोगे ढंग से, ठीक है, और, और किसी चीज़ों की तैयारी में फिर लगोगे, यानी कि KVS, देखिए KVS D triple S B N V S, अगर पहले नंबर पे लेके जाए डी ट्रिपल एस बी, दूसरे पे KVS और तीसरे पे एन वी एस, इन तीनों के अलावा अगर आप किसी और की तैयारी में जाते हो तो फिर तो आपको इसी तरह के अटपटे क्वेश्चन को पढ़ना पड़ेगा। मैंने बोल के कुछ क्वेश्चन इस तरह के डलवाए हैं कि आपको इस तरह क्वेश्चन आ जाएं और उसकी लैंग्वेज समझ में ना आए तो आपको ध्यान रखना है, इंग्लिश में पढ़ लेना है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है, एरिक्सन पहचान प्रसाद को निम्न में से किसने परिभाषित किया है? तो किसने परिभाषित किया है आप बताइए जल्दी। किसी भी पहचान को बोध ना होने का अभाव, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। विकास क्या उपलक्षता करता है, यानी कि विकास किस क्या उपलक्षता करता है? भाई विकास जो होता है गुणात्मक परिवर्तन की उपलक्षता करता है, आपको बताया था भाई, आपको दो चीज़ बताई थी, विकास और वृद्धि, ठीक है, ये बताया था। अब विकास क्या है या वृद्धि क्या है? विकास आपको बताया था जीवन पर्याप्त चलने वाली प्रक्रिया, वृद्धि डेवलपमेंट कंटिन्यूअस, और ग्रोथ क्या है, एक सर्टेन पीरियड में आके रुक जाएगी। तो गुणात्मक कौन सा हो गया, विकास या वृद्धि? चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर नौ। जन्म से दो वर्ष यानी दो साल की उम्र तक प्रमुख विशेषता और विकासात्मक परिवर्तन क्या है? भाई क्या होता है विकासात्मक परिवर्तन? ये क्वेश्चन है dsssb का, ध्यान रखना। और dsssb क्वेश्चन में देखिए कितना ऐसे जो सेंट्रल गवर्नमेंट वाले यानी इस तरह के जो पेपर मिलेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट का ही पेपर मान के चलिए, क्योंकि dsssb वैसे तो दिल्ली का बोर्ड है, पर सेंट्रल गवर्नमेंट जैसे के वी है, एन वी एस है, उनके स्टैंडर्ड तय होते हैं। ऐसे अटपटे क्वेश्चन आपसे कोई भी पूछेगा नहीं जिससे बिन सिर पैर वाले की चीज़ें आपसे सामने आ जाए। तो आपके सामने एक क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, बच्चे मूलभूत कार्य जैसे चूसना, पकड़ना, देखना, सुनना और इस तरह के कार्य कर लेता है, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर दस क्या कह रहा है, निम्न में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है। अब विकास का सिद्धांत, विकास का सिद्धांत, अब विकास का क्या सिद्धांत है, निरंतरता का सिद्धांत है, विभिन्नता का सिद्धांत है, एकीकरण का सिद्धांत है। तो यानी कि तीनों हो गए, नीचे के तीनों हो गए। तो अब ये क्या विशिष्ट से सामान्य की क्रियाओं का सिद्धांत, ये नहीं होगा तो इसका आंसर ये हो जाएगा। चलिए, और हाँ एक चीज़ और, मैं भाई कंप्यूटर में पेपर हो रहा है इस बार, पर ये चीज़ ध्यान रखना, ये चीज़ अपने मॉनिटर पर चला देना। मॉनिटर का चला हुआ पेन का दुख नहीं होगा, पर अगर आपके नंबर कम आ गए उसका दुख जरूर होगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह कह रहा है बालक के विकास के किस अवस्था में इलेक्ट्रो एंड ओडिप्स का विकास प्रारंभ होता है। तो ये कौन सी अवस्था है भाई, शैशव अवस्था। ठीक है, अब शैशव अवस्था कौन कब से शुरू होती है, तीन वर्ष से, यानी कि ये अवस्था तीन वर्ष से प्रारंभ होकर कब तक जाती है, बताओ जल्दी भाई, छः वर्ष तक। चार से छः भी मिलेगा आपको और तीन से छः भी मिलेगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है। विकास का सिद्धांत क्या नहीं है, विकास का सिद्धांत सबसे आपको सारी चीज़ यहाँ दिख जाएगी, विकास सदैव रेखीय होता है, यानी कि नहीं, रेखीय नहीं होता। वो अभी बताया विकास क्या है, कंटिन्यूअस प्रोसेस है भाई। विकास आपने मान लीजिए आप एक शहर में रह रहे हैं, ठीक है, इसका विकास पहले बढ़ा, घट भी सकता है, बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, तो वो है विकास। वृद्धि क्या है, वृद्धि एक बार सर्टेन पीरियड में आके यहाँ रुक गई बस, ठीक है, तो ये ध्यान रखना। क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या कह रहा है, ई सी एम क्या कह रहा है, ई सी एम डैश के विकासात्मक सिद्धांत में दोनों व्यवहारिक और संज्ञानात्मक दृष्टिकोण का को स्थापित करता है, क्या कहलाता है। अब बताइए स्थापित करने के क्या होता है, भाष्य अभिग्रहण, यानी कि भाषा के बारे में करता है वो, समाज के बारे में कुछ नहीं, उसे विविधता के बारे में कुछ नहीं, आचरण संहिता के बारे में कुछ नहीं, ऑप्शन हो जाएगा आपका भाषा।
चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। सीमा हर पाठ को अति तीव्र गति से सीखती है, किंतु लीना को उन्हीं को सीखने में अधिक समय लगता है। भाई इस तरह का क्वेश्चन आपको सीटेट में मिलता है तो आप इसको थोड़ा ध्यान से समझ लीजिएगा। भाई ये कौन सा है? व्यक्तिगत भिन्नता, व्यक्तिगत भिन्नता मिलेगा, व्यक्तिगत अंत कुछ भी मिले आपको बस व्यक्तिगत दिखाई देना चाहिए, व्यक्तिगत दिखाई देगा, व्यक्तिगत भिन्नता हो जाएगी। भाई आप हो, मैं हूँ, कोई आपका दोस्त है, पड़ोसी है, सबके बोलने का पढ़ने का तरीका अलग-अलग होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं। विकास शुरू होता है, भाई विकास कब से शुरू होता है? कोई बता सकता है विकास कब से शुरू होता है? विकास अगर आंख बंद करके लगाना है तो ये है आंसर, यानी कि माँ के गर्भ से जब जैसे ही कहते हैं ना नौ महीने माँ पेट में रखती है अपने बच्चे को, नौ महीने, और आजकल तो एक्सपेंसिव केस भी हो गए, दस महीने भी हो जाते हैं शुरुआत के किसी किसी में, पर नौ महीने मिनिमम मैक्सिमम टाइम माना जाता है। तो नौ महीने जो टाइम होता है, जिस टाइम बर्थ का शुरुआत होता है, यानी कि जब अंश बनना शुरू होता है, उस टाइम से विकास शुरू हो जाता है। और विकास की गति या विकास का कब ख़त्म होगा? जब आप मर जाएंगे। मृत्यु, मृत्यु ही एक ऐसी चीज़ है जो विकास को रोक सकती है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर सोलह देखते हैं। बच्चे डैश की अवधि के अंत तक मानसिक प्रतिनिधित्व वाली गतिविधियों जैसे कि बहाने करना यानी बहाने करना आदि के संकलन होने के होते हैं। यानी कि इस तरह का जो क्वेश्चन है आपको लंबे चौड़े आंसर, यानी कि ये बिल्कुल अप्रोप्रिएट किसका है। देखिए जो लंबे चौड़े क्वेश्चन मिलेंगे वो ज़्यादातर केवी के, एनवीएस के, डी ट्रिपल एस बी के मिलेंगे, तो डी ट्रिपल एस बी के जो ये देखिए अब आपको सारी चीज़ें इसी में खोल देगा वो, उसे आपसे कोमा लगा लगा के, कोमा लगा लगा के एक क्वेश्चन में ही सारी चीज़ें पूछ दी। तो इसका यही सॉल्यूशन है कि ध्यान से देखिए, बच्चे की अवधि के अंत तक पूछा है, पहले तो इसने ये कह दिया अंत तक, डैश की अवधि के अंत तक, ठीक है। फिर मानसिक प्रतिनिधित्व वाली गतिविधियों जैसे कि बहाने करना आदि। अब बहाने का क्या है? ज्ञानात्मक और यानी कि सेंसरी मोटर, ऑप्शन नंबर चार आ जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखते हैं। मध्य उम्र के बच्चों के विकास के लिए निम्न में से कौन सी समस्याकरणीय रणनीति सही है? पहला क्या है, पाँच से छः वर्ष के बच्चे भारी मेमोरी एडिशन कर सकते हैं। ज़्यादा बच्चे को कम से कम दस वर्ष की आयु तक ग्रुप नहीं करते, यानी ग्रुपिंग नहीं करते। चार और आखिरी क्या है, चार वर्ष की उम्र वाले दोहराए, यानी कि इसका जो आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, क्योंकि पहला और दूसरा हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन आ जाएगा इसका आंसर। ठीक है, अब थोड़ा टाइम ये लग रहा है मुझे कि वीडियो लंबी बन जाएगी, तो इसलिए मैं सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन पढ़ूंगा और सीधे सीधे आपको आंसर बताता चला जाऊंगा, क्योंकि वीडियो लंबी होगी तो आपका टाइम वेस्ट होगा और टाइम वेस्ट मैं चाहता नहीं। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देखते हैं, जन्म के समय कम भार वाले बच्चे के लिए निम्न में से कौन से कारक जिम्मेदार हैं? तो वो क्या जिम्मेदार है भाई? देखिए, जब इस तरह क्वेश्चन आया तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब आप खुद इमेजिन करें, लेडीज़ तो इमेजिन कर सकती है, जेंट्स कैसे इमेजिन करें? जेंट्स इमेजिन करो, अगर आपको कमज़ोर हो, आप दुबले पतले हो तो क्या करोगे? आपको सब उल्टा सीधा कहेंगे, इस तरह की चीज़ें आएंगी, तो क्या आंसर हो जाएगा इसका आंसर? देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का आंसर आपके सामने है और आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, खराब पोस्चर यानी कि देखभाल, धूम्रपान, तनाव आदि आ जाएंगे। फिर आया गर्भ से पहले की चिकित्सा कारक, जैसे कि बच्चे को, यानी कि इन दोनों चीज़ों के कारण बच्चे का भार कम होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखते हैं, भ्रमण में निम्नलिखित में कौन सा हलचल यानी कौन सी हलचल उस से ली गई एरिक्सन के सिद्धांत के अनुसार पूरे जीवन में विकास के संबंधित आयु से सही ढंग से सम्मिलित है, तो वो क्या सम्मिलित है बताइए। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ए और डी दोनों हैं और ए और बी दोनों, यानी कि ए पहला और दूसरा दोनों हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस क्या कह रहा है, स्वायत्तता के संदर्भ में स्वायत्तता बनाना यानी बेनाम शर्म और संदेह क्यों है? तो इसका आंसर होगा जब मांस यानी कि जब आप इस तरह की चीज़ें आती हैं तो मूल विश्वास बनाने का अविश्वास बनाना यानी कि जन्म से अट्ठारह वर्ष तक होता है, यानी कि पहला बनाम अपराध और इस तरह की चीज़ें जब आ जाती हैं तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, यानी कि दो आ जाएगा ये वाला। इसमें बच्चे स्वयं प्रतिज्ञा और दूसरे के द्वारा नियंत्रण के बीच संतुलन हासिल करते हैं, ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, केवल दो। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखते हैं, एरिक्सन के अनुसार डैश स्वयं की एक सुसंगत अवधारणा यानी कि अवधारणा है जो लक्ष्य, मूल्य और विश्वासों से बनी होती है, जिसके लिए व्यक्ति ठोस रूप से प्रतिबद्ध होता है। तो वो क्या होता है बताइए। आपके सामने आंसर है, आंसर क्या है? पहचान।
ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस देखते हैं। बचपन में मनोसामाजिक विकास के संदर्भ में पहल बनाम अपराध क्या था? तो पहल बनाम अपराध क्या है? देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पहला और दूसरा। एक चीज ध्यान रखना, अगर KVS, एनवीएस और डी ट्रिपल एस बी में इस तरह के क्वेश्चन पूछा जाए तो डी ट्रिपल एस बी में दोनों होंगे। KVS में संभावना है फिफ्टी फिफ्टी दोनों हो जाए और फिफ्टी फिफ्टी केवल एक या दो हो, नहीं तो बहुत ही रेयर केस में मिलेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस क्या कह रहा है, पहचान की कितनी स्थितियां हैं? तो पहचान की कितनी स्थितियां हैं भाई? चार हैं, यानी कि चार हैं। प्राथमिक पहचान, माध्यमिक पहचान, आंशिक पहचान, आंशिक पहचान और सहानुभूति, यानी कि ये आपकी पहचान हो जाएंगी। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखते हैं। यौन विकास के संदर्भ में मनोवैज्ञानिक ने सुप्रसिद्ध अवधि की बात कही है, तो वो किसकी बात कर, भाई कौन से साइकोलॉजर की बात कर रहे हैं? ये कर रहे हैं फ्रायड, और फ्रायड का पूरा नाम क्या है? सिगमंड फ्रायड, याद रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या है, क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर पच्चीस? तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या है, कार्ल रॉजर्स का मानना था कि स्व अवधारणा तीन अलग-अलग हिस्सों से बनती है। गलत प्रकार के भाग की पहचान करिए। भाई गलत यानी कि ऑप्शन है नेगेटिव का, भाई नेगेटिव क्वेश्चन है ये, ध्यान रखना। तो इसमें आपको क्या दिख रहा है, एक वर्ड दिख रहा होगा आत्म अन्वेषण, तो यही इसका आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखते हैं। विकास डैश से शुरू होता है। विकास अभी आपको अभी जस्ट बताया है विकास कब से शुरू हो जाता है, बताइए। विकास आपका बचपन से, यानी कि जब आपके माँ के गर्भ में होते हैं, तो यानी कि ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, प्रवास काल। तो इसमें आपका आंसर है माँ के गर्भ से। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखते हैं। वह कौन सी विधि है जिसमें सहायता की अवधा यानी कि आवश्यकता पड़ती है ने पर समय के साथ साथ निकटता में दी जानी चाहिए, तो कौन सी है बताइए। इसका आंसर क्या होगा, स्कैफोल्डिंग। देखिए ये स्कैप होगा, स्कैप फोल्डिंग। देखिए ये होती है टाइपिंग में डिजिटल में, और स्कैफोल्डिंग मैंने आपको बताया था, तो जाके आप उस वीडियो को भी देखिए स्कैफोल्डिंग क्या होती है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या है? क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस क्या है? दूसरी भाषा में सीखने के बच, में बच्चों की सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि का कौन सा कारक कम प्रभावित होता है? भाई कम यानी कि एक तरह से नेगेटिव ही मान के चलिए, कम प्रभावित है यानी कि कम प्रभावित हो कम प्रभावित होता है, एक ही मान। तो अब बताइए इसका आंसर क्या होगा? भाई इसका है प्राप्त करने के लिए जबरदस्ती, ऑप्शन नंबर पहला। चलिए क्वेश्चन नंबर उनतीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस क्या है? गलत मिलान। भाई गलत मिलान पहचान है, गलत मिलान में आपको क्या दिख रहा है? एक आंसर दिख रहा होगा गलत मिलान में, और वो है संवेगात्मक, बहु फ्लाइट और कौन है? सिल्वरमैन। और इसमें क्या होगा चलिए बता दिए, तो है डे नियल गोलमैन है इसका आंसर, यानी कि संवेगात्मक बुद्धि के कौन है? डेलमैन गोलमैन। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर तीस देखते हैं। सामाजिक शिक्षा की डैश अवधारणा संज्ञानात्मक विकास के अधिक लोकप्रिय पियाजे के विचार से विपरीत है। किसके विपरीत है भाई? यह आ जाएगा वाइगोत्स्की। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं। नौ महीने के बाद जब बच्चे को माँ के गर्भ में वातावरण से यानी कि एक तरह से बाहर निकाला जाता है तो उस अवस्था को शिशु अवस्था कहते हैं। तो क्या है इसका आंसर बताइए? इसका आंसर हो जाएगा शिशु अवस्था ही है इसका आंसर, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखते हैं। बच्चे के परिवेश के बारे में उसके ज्ञान को समझने के लिए इंद्रिय किस अवस्था में शिक्षक के रूप में कार्य करते हैं, यानी कि क्या होता है इसका आंसर? भाई इसका आंसर आपके सामने है संवेद परीक्ष, यानी कि पहला ऑप्शन हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस देखते हैं। क्षमताओं की सीमा के अनुसार व्यक्ति किसी विशेषण की मार्गदर्शन के प्रदर्शन कर सकता है, लेकिन अभी तक अपने दम पर प्रदर्शन नहीं कर सकता के रूप में जाना जाता है। तो बताइए क्या आएगा, कौन सा मोटर आ जाएगा, कौन सी मोटरसाइकिल चला रहा हो, अब बता दीजिए।
पता चल गया? कोई सी मोटरसाइकिल नहीं चला रहा हो। इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। तो ऑप्शन नंबर बी क्या कह रहा है? तो इसका आंसर क्या है? समीपस्थ विकास क्षेत्र, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर देखते हैं। थर्टी फोर, मनोलैंगिक विश्लेषण यानी विशेषण सिद्धांत डैश रूप में प्रस्तुत करता है। अब ये इस तरह के जो क्वेश्चन आते हैं इसमें विशेषण, विशेषता जो चीज़ें हैं आपको ध्यान से पढ़ना है। विश्लेषण, विशेषता ये पूछे जाते हैं और सिद्धांत के बारे में ही पूछे जाते हैं। तो क्या कह रहा है ये, किसका, इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा, बताइए, सिगमंड फ्रायड, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखते हैं। बच्चे में जब अधिक जानकर जानकार द्वारा प्रदान किए गए संकेत, सूचना या किसी भी प्रकार की अस्थायी सहायता को कहा जाता है, क्या कहा जाता है बताइए आप। भाई देखिए, स्कैफोल्डिंग का नाम सुना है, वही चीज़ कहा जाता है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखते हैं। डैश तब होता है जब किसी व्यवहार को दंड दिया जाता है, यानी कुछ करने की प्रवृत्ति हो सकती है लेकिन यह सजा की प्रत्यक्ष यानी प्रयास से अछूत है। तो क्या हो जाता है पता है? नहीं पता होगा, नहीं देश, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखते हैं। यह समझ आमतौर पर प्रारंभिक शिशु अवस्था के दौरान विकसित होती है कि कोई वस्तु तब भी मौजूद रहती है जब वह दृष्टि या अन्य इंद्रियों से गायब हो सकती हो जाती है, हो सकती है। उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं सीधी सीधी भाषा में वास्तु स्थिरता, यानी कि option number C. Question number thirty eight देखते हैं। मनीप्रीत क्या कह रहा है? मनप्रीत एक मेहनती लड़की है। भाई लड़की का उदाहरण दे रहा था कोई ना कोई, किसका पेपर होगा ये? लगाइए अनुमान, बड़ा ही पेपर होगा। तो क्या कह रहा है? वो कमा सकती है, भोजन और अन्य ज़रूरतें भुगतान करने के पर्याप्त पैसे के कमाने के सक्षम है। इससे पता चलता है कि वह डैश है। तो वो डैश क्या है? वो खुद से कमा सकती है, और खुद से कमाने वाला इंसान क्या होता है? स्वयं सक्षम, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। और खुद से कौन कमाता है? जो अपने आप पर विश्वास रखता है।
चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखते हैं। लीना पहचानती है कि वह प्रकृति से प्यार करती है और स्पष्ट से ता से नफरत करती है, यह कहलाता है, यानी कि उसे डैश का हिस्सा है, यानी क्या हो जाएगा इसका आंसर? भाई इसका आंसर हो जाएगा आत्म अवधारणा। वो खुद पहचानती है तो इसका आ जाएगा आत्म अवधारणा, योग्यता नहीं होगी इसकी। क्वेश्चन नंबर चालीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चालीस क्या कह रहा है, डैश एक कोशिका संरचना के रूप में शुरू होती है और जो एक सूक्ष्म और अंडे के रूप में, यानी कि क्या होता है भाई, आपको सूक्ष्म और अंडे के रूप में जब मिलता है तो क्या मिलता है बताइए? युगम, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा यू मच। और ये किसकी बात हो रही है? जब बच्चे का बर्थ होता है, बच्चे के बर्थ होने से मतलब सॉरी बर्थ होने के जब बच्चा बनना शुरू होता है। इस चरण पर शिशु जीववाद का प्रदर्शन करता है, इस अवस्था को पहचानिए। जीववाद का प्रदर्शन वाली जो अवस्था है बताइए कौन सी है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए और थोड़ा स्पीड करनी पड़ेगी क्योंकि वीडियो लंबी बनती जा रही है। पियाजे के सिद्धांत के अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था निम्न में से कौन सी है, जल्दी बताइए। <coughs> तो इसकी अवस्था है किशोर की व्यवस्था, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री देखते हैं। वस्तु स्थायिता, आत्म पहचान, अस्थायीगत नकल और प्रतिनिधात्मक गतिविधि किस अवस्था की विशेषता कहलाती है? भाई इस तरह के जो क्वेश्चन है आपको ध्यान रखना है, जो एक एक वर्ड आते हैं, यानी कि ब्रैकेट में पहले ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, जो इस तरह के हैं, थोड़ा अवस्थाओं को समझ के पहले पूछ देख लीजिए क्या है। जैसे इसमें आत्म पहचान भी दे दिया, अस्थायीगत नकल भी दे दिया, इसे ही सारी चीज़ें दे दी। तो अब आपको क्या देखना है कि इन सब चीज़ों से मैच कौन सा कर रहा है, तो वो है संवेद परिचय अवस्था, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर देखते हैं। सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत मौलिक मनोवैज्ञानिक डैश के काम से विकसित हुई है, जो डैश मानती है कि माता पिता देखभाल करता है, यानी कि क्या कहते हैं उसे, जो आपके साथ रहते हैं, यानी कि आपके पेरेंट्स हो गए, एक क्या होते हैं गार्जियन हो गए, सहकर्मी और सांस्कृतिक बड़े पैमाने पर उच्च काम के कार्य के विकसित करने के लिए जिम्मेदार हैं। तो ये किसका हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा लोई वाइगोत्स्की, यानी वाइगोत्स्की जी ऐसे ही कहते हैं, इस तरह की बातें करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा वाइगोत्स्की। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव कहता है जब जीव लगभग नौ सप्ताह का हो जाता है तो भ्रूण को डैश कहलाता है, तो भाई क्या कहलाता है जल्दी बताइए। इसका आंसर हो जाएगा गर्भ, अभी शिशु पढ़ा था ना ऊपर, तो उसी से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर 46 देखते हैं, शिशु बोलने वाले व्यक्ति के उपयुक्त चेहरे के साथ आवाज़ का मिलान करना शुरू करते हैं, यानी कि वो बोलना और उसकी आवाज़ दोनों का मैच होने शुरू हो जाती है। जल्दी बताइए इसका आंसर सीधे सीधे आप देखिए भाई छः महीने के बाद, यानी कि जब तक पहले छः महीने तक आपको वो कैसे रहेगा, हिस्सेगा या इस तरह की बातें करेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 47 देखते हैं, श्री अरविंदो कितने स्तर पर सर्वगुणीय यानी सर्वगुणीय सर्वगुण विकास पर जोर देते थे। भाई विकास पर जोर देने वाले अभी पता है आपको पाँच, यानी इसका आंसर हो जाएगा पाँच। चलिए क्वेश्चन नंबर 48 देखते हैं, 48 क्या कह रहा है, किसी अनुमानी अनुगामी यानी किसी अनुगामी चरण में बच्चे की सोच को आगात्मक विचार शामिल होते हैं, तो वो क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर 49 देखते हैं, इनमें से कौन सी पियाजे की संज्ञानात्मक प्रतिक्रिया है? तो इसमें पियाजे की संज्ञानात्मक प्रतिक्रिया कौन से? आत्मसातीकरण और संयोजात्मक, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 50 देखते हैं, बच्चे के म्यू बच्चे के मैनुअल कौशल किस प्रकार विकसित होते हैं? तो भाई इसका आंसर आपके सामने है और इसका आंसर हो जाएगा पद्धति की ओर शरीर का केंद्रित, यानी कि ऑप्शन नंबर डी। चलिए हमने 50 क्वेश्चन पूरे कर लिए हैं, तो आपको लाइक करिए वीडियो को और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए जिससे औरों को भी इसका लाभ मिले। निम्नलिखित में से कौन से विकास की सिद्धांत नहीं है, यानी कि विकास का सिद्धांत नहीं है। विकास आपको पता ही है, विकास विकास विकास, भाई जिसका भी नाम विकास हो अपना कमेंट करें कि विकास मेरा नाम है और सर मैं विकास होने के बाद भी डेवलप कर रहा हूँ। <laughs> तो इस तरह के जो विकास विकास है उनका विकास का साइकोलॉजी में तो विकास यानी कि चरण, यानी कि उनका नाम दोहराया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 52 दिखाते हैं, देखते हैं क्या कह रहा है। विकासवादी प्राय जीव काल को कितने चरण में विभाजित करता है? भाई विकास जब कितने चरण में? आठ चरण है, आठ कहीं दिख रहा है, हाँ भाई आठ चरण है। और आठ चरण कौन कौन से? एक बार जन्म से पूर्व, ठीक है, शैशवावस्था, बाल्यावस्था, मध्य बाल्यावस्था, किशोरावस्था, पूर्व वयस्कावस्था, मध्य वयस्कावस्था और पश्चिम अवस्था, यानी कि लेटर बुढ़ा जब तक यानी कि जन्म लिया और उसे बुढ़े के रूप में मार दिया, तो छोटे बच्चे के रूप में जन्म लिया और बुढ़े के रूप में मार दिया, तो वो है वहाँ तक है लास्ट अवस्था। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देखिए, बंडूरा का सिद्धांत निम्नलिखित में से किस के यानी किस पर एजेट और टोली यानी कि टोली के रूप में आठ से दस वर्ष की अवधि होती है, इसको पूर्व अवधारणा कहलाती है। भाई क्या अवधारणा कहलाती है? ये आपके सामने है आत्म प्रभावीकृता, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी फिफ्टी फोर देखते हैं। किस आयु में मानसिक आयु बंद हो सकती है? निकटतम उत्तर का चयन करें। यानी निकटतम उत्तर का चयन करने का मतलब यह है कि इसमें कौन सा उसके समान होगा। तो इस तरह का जो आंसर है अटपटे वाले आंसर, इसमें देखिए कन्फ्यूज़न भी होता है और दो आंसर भी हो जाते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सोलह से अट्ठारह। पहला है मानसिक आयु बंद हो सकती है, हो सकती है, संभावित है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव देखिए, नवजात एक दिन में कितने घंटे सोता है? भाई कितने घंटे सोता है जल्दी बताइए। आप आपके घर में बच्चा है, बच्चा कितने घंटे सोता है? वो दस से अट्ठारह अट्ठारह घंटे तक सो जाता है। यानी कि कितने घंटे, सबसे ज़्यादा घंटे सोता है? अट्ठारह घंटे। अगर अट्ठारह घंटे कोई नहीं सो रहा है बच्चा, तो ये याद रखना है उसकी जो मानसिक आ, कहते हैं ना मानसिक स्तर वो कमज़ोर हो जाएगा। अट्ठारह घंटे अपने बच्चे को सुलाइए, जो छोटा बच्चा नवजात शिशु है उसे अट्ठारह घंटे ज़रूर सुलाइए, नहीं तो वो मानसिक रूप से कमज़ोर हो जाएगा। फिर आप दोगे दोष कि हमारा बच्चा कहना पढ़ने में लिखने में बर्बाद है, फलाना है, डिगड़ा है, ये है। सुलाने में आप कमी कर रहे हो, बच्चे की कमी कहाँ से हो गई? अपने यानी कि अपने साथ साथ उसे भी सुलाए, उसे क्या है ना परेशान ना करें, सोने दीजिए। भाई जितना सोएगा उतना ही, जितना बच्चा सोता है ना उतना ही उसका मानसिक स्तर बढ़ता है। मानसिक यानी कि वो एक तरह से नॉर्मल चाइल्ड जितना सोएगा उतना अच्छा रहेगा और सुपरविज़न एक तरह से अच्छा रहेगा उसका, सोचने समझने की शक्ति ज़्यादा रहेगी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत के तीसरे चरण की बात करता है? तीसरा चरण आपको पता है, तीसरा चरण कौन सा है? पहला चरण बता दो कौन सा है, जीरो से लेके दो, फिर दूसरा है दो से सात, सात से ग्यारह, और आखिरी कौन सा है ग्यारह से लेकर उसके बाद का। तो तीसरा चरण कौन सा है? तीसरा चरण देखिए कहाँ दिख रहा है, तीसरा चरण दिख रहा है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, यानी कि सात से ग्यारह, यह है सात से ग्यारह। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन देखते हैं, निम्नलिखित में किसे Ganga age, sorry Ganga age बोल, देखिए ये है गैंग एज, गैंग एज, ठीक है। तो याद रखना इसमें हो जाएगा बाद की बाल्यावस्था, किशोरी अवस्था मत लगा देना, बहुत से बच्चे किशोरी अवस्था लगाते हैं। गैंग एज, तभी ये क्वेश्चन मुझे दोबारा खटका कि गैंग एज या गंगा एज क्या पता नहीं क्या लिख दिया। क्वेश्चन नंबर 58 देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व संक्रियात्मक अवस्था की प्रमुख उपलब्धि है? तो पूर्व संक्रियात्मक अवस्था की उपलब्धि क्या है? कल्पनात्मक गतिविधि, यानी कि ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी।
चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं 59, वृद्धि और विकास के डैश सिद्धांत हैं जिसमें से एक कौन सा है? इस सेकोफोल्ड कार्डन सिद्धांत क्या है? तो इसका आंसर देखिए हो जाएगा तीन। भाई इस, इस तरह के जो क्वेश्चन आते हैं, यानी कि देखिए पढ़ने में थोड़ी दिक्कत होती है, इस तरह की जो चीज़ें होती है, आपको मैं एक ट्रिप बता दूँ, KVS में ध्यान रखना, अगर देखो तुक्के पहली बात तो मारने पड़ते हैं हर हालत में, KVS में अगर तुक्के मारने पड़े, डी ट्रिपल एस में तुक्के मारने पड़े, तो याद रखना KVS में तो मारना बी और सी, और बी और सी भी कैसे मारोगे, यानी कि आपका पेपर है 180 नंबर का, 180 में से आपके ये है, अगर पीआरटी हो तो साठ और नॉर्मल हो तो चालीस, ठीक है, चालीस में से देख लेना बी कितने हैं, या फिर पूरे में बी कितने हैं और सी कितने हैं, जो कम हो पहले तो उसे मानना, और एक ही चीज़ मानना, या तो बी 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 मानना या सी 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 मानना पूरे में, ये ध्यान रखना। अगर आपको लग रहा है तुक्के मारने पर, तुक्का ये है कि आपका लक बाई चांस है। क्वेश्चन नंबर साठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर साठ क्या कह रहा है, नवजात कौन है बताइए। भाई सीधे सीधे आपको दिख रहा होगा, पहले दो सप्ताह के दौरान शिशु, यानी कि जब शुरू में जो बच्चा होता है उसे कहते हैं नवजात, कहते हैं नवजात शिशु, वही है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है, संवेद संवेदीय प्रेष्य अवस्था के अवधि क्या है? तो इसकी अवधि क्या है बताइए। इसकी अवधि हो जाएगी आपकी जीरो से टू, और जीरो से टू वाली अवस्था के ऊपर कम से कम तीन क्वेश्चन मिलेंगे ही मिलेंगे, याद रखना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू देखते हैं, मानव शरीर में विकास कैसे होता है बताइए। विकास कैसे होता है? विकास आपको पता ही है, विकास की जो है सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है, तो इसका ध्यान रखना। और विकास क्या है? निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री देखते हैं, सृजनात्मक निम्नलिखित में से किस संबंध यानी किससे संबंधित है? यह कई संवादित क्या है? समाधानों को खोज करने में सृजन विचार उत्पन्न करता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अपसारी चिंतन। देखिए अपसारी चिंतन थोड़ा और जल्दी लेके चले गया क्योंकि आपका टाइम कीमती है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर देखिए, पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में कौन सा काल यानी कि कौन सा काल मूर्त संक्रियात्मक अवस्था का काल है? भाई मूर्त संक्रियात्मक अवस्था का काल कौन सा, जल्दी बता दो। कौन सा पूर्व वयस्कता, यानी ऑप्शन नंबर नहीं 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 पूर्व संक्रिया इसका हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा बाद के बाल्यावस्था, ठीक है। तो इसका भी ध्यान रखना। जैसे अभी हाँ एक चीज़ और ध्यान रखो कि सी टेट का जो पेपर देके आए थे उसमें ए बी सी डी ऐसे कभी नहीं मिल रहा था, D B D C A मिल रहा है, डी सी ए बी मिल रहा था। तो अगर ऐसा ही मिलेगा तो आप ध्यान रख लेना, कई बच्चे सारी गलती कर दें और फिर पछताएं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव देखते हैं। डैश योजना यानी स्कीमा है जो व्यक्तिगत लक्ष्यों को एक समूह को समर्थ व्यक्तित्व प्रकार के व्यवस्थित करता है, तो किसके बराबर है वो? ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा, प्रोटोटाइप। चलिए चलिए भाई लाइक कर दीजिए वीडियो को और सोए मत, जो सो रहा है तो सोइए मत, वीडियो को देखिए, लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, जल्दी जल्दी करिए। सिक्सटी सिक्स देखते हैं हम, सिक्सटी सिक्स पे पहुंच गए हैं। सिक्सटी सिक्स क्या है? किसी का क्रम विकास का सिद्धांत कहता है कि हम संवेगात्मक यानी कि संवेदनाओं यानी संवेदनाओं के मूल्य समूह और सार्वभौमिकता के अध्ययन के साथ पैदा हुए हैं, जो सांस्कृतिक तथा सार्वभौमिकता संवेदनाओं की धारणाओं की ओर इशारा करता है। तो यानी कि इतना लंबा चौड़ा जो भाषण दे रहा है तो वो कौन देगा? तो चार्ल्स डार्विन, यानी कि ऑप्शन नंबर पहला हो जाएगा। ये भाषणों से बच के रहना, भाषण पहली बात तो मिलते नहीं है इसमें, और मिलेंगे तो आप थोड़ा सा बच के ही रहना। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन कहते, सिक्सटी सेवन क्या है? डैश के अधिगम की प्रारंभिक अवस्था में नौसिखिया को एक विशेषज्ञ के रूप में प्रदान की जाने वाली सहायता क्या कहलाती है? भाई सहायता कहलाती है। देखिए जब इस तरह का क्वेश्चन आया तो आपको एक ही नाम याद रखना है, कहीं भी आपको दिख जाए स्कैफोल्डिंग, सबसे पहला आंसर उसी को चुनना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट देखते हैं। सिक्सटी एट क्या कह रहा है? सिक्सटी एट कह रहा है उस सिद्धांत का नाम बताइए जो संज्ञानात्मक वैचारिक अधिगम, सूचना प्रसारण, संचेत अनुभव और सूचना का आयोजन, भंडारण और पूर्ववर्ती तर्क और समस्या समाधान पर जोर देता है। तो जोर क्या देता है भाई? जोर आज का आपका आंसर हो जाएगा स्कीमा, यानी स्कीमा की चिड़िया, किस चिड़िया का नाम है? वही स्कीमा है। और एक चीज़ और, इस पेपर के मतलब इन क्वेश्चनों के बाद मैं आपको कराऊंगा पीआरटी के साइको, टीजीटी का साइको, जो पेपर प्रीवियस पेपर आ चुके हैं, प्रीवियस पेपर के आपको मैंने कहा था लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके प्रीवियस पेपर ले लीजिए, पीआरटी के भी हैं, लाइब्रेरी के भी हैं और टीजीटी के। अब ये बच्चे सोच रहे होंगे टीजीटी के क्यों लें हम, सौ नंबर का तो हमारा वो आएगा, भाई सौ नंबर का आएगा तुम्हारा, ठीक है सौ नंबर का आएगा, पर साइको कौन देगा, जीके कौन देगा, इंग्लिश कौन देगा? और वही क्वेश्चन अगर जीके में 2013 वाला पेपर पूछ लिया या 18 वाला पेपर पूछ लिया, फिर क्या करोगे? हो ये तो पुराने पेपर में से आया, यही करोगे। तो इसलिए ले लीजिए, तीस रुपये में कहीं पेपर नहीं मिल रहे आपको, पेपर ओल्ड पेपर उसमें है सारे। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में जाकर ले लीजिए। सिक्सटी नाइन में क्या कह रहा है, डैश कई जानकारी के जवाब में मौजूद स्कीमा को बदल रहा है, यह क्या कहलाता है? तो भाई इसका आंसर आपको सामने है, इसका आंसर क्या है, सामंजस्य, सामंजस्य, option number B. Question number सत्तर देखते हैं, सत्तर तक आ गए हैं। चलिए वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। छात्र यह सम छात्र यह साबित कर सकते हैं कि कागज़ की समान ही मात्रा होती है, भले ही उसे कई टुकड़ों में फाड़ दिया जाए, टुकड़े को वापस टेप से चिपका दिया जाए, डैश कहलाती है। भाई इस तरह के जो एक्सपेरिमेंटल वाले क्वेश्चन है थोड़ा सा ध्यान रखें और उनको बारीकी से समझ के पहले कर लें। तो ये है संरक्षण, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन देखते हैं। यदि बच्चा घोड़े के बारे में जानता है तो वह जब पहली बार ऊँट को देखेगा, देखती है या देखेगा या देखती है तो वह घोड़ा ही कहलाता है। तो इसमें जब बच्चा छोटा होता है, चार पैर वाला आदमी, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अटपटा है, मैं बताता हूँ। चार पैर वाले जानवर को जब भी देखेगा और पहले बार आप उसने घोड़े को देखा और आपने बता दिया घोड़ा है, तो हर बार चार पैर जानवर को उस तरह के घोड़े के पतला दुबला सा, तो वो ऊँट को भी घोड़ा ही कहेगा, ठीक है। और क्या, जिराफ को भी घोड़ा ही कहेगा, गधे को भी घोड़ा ही कहेगा। तो ये ध्यान रखना। तो जब इस तरह की जब बात आती है वो तो है आत्म समरीकरण, यानी कि ऑप्शन नंबर आत्मसातीकरण, जिसे कहते हैं आत्मसातीकरण। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू देखते हैं। एक बच्चे के तार्किक मानसिक संचालन में महारत हासिल करने से पहले की अवस्था को डैश के रूप में जाना जाता है। तो भाई डैश के रूप में क्या जाना जाता है? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, यानी कि ऑप्शन नंबर बी डी आ जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री देखते हैं। एक सुसंगत और अद्वितीय नए संपूर्ण बनाने के लिए भागों को एक साथ रखने की क्षमताओं को डैश के रूप में जाना जाता है। तो क्या जाना जाता है? इसका आंसर हो जाएगा संश्लेषण, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर हम पिचहत्तर पे पहुंचने वाले, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर हो गए। एक बच्चे में एक प्रकार की जानवर के बारे में एक योजना हो सकती है। उदाहरण के लिए कुत्ता अचानक जब बच्चे के से फिर से कुत्ते की एक नई बड़ी और अलग नस्ल को देखता है तो वह विस्मित हो रहा है। इस मामले में बच्चे को कुत्ते के बारे में अपने मौजूदा योजना में नई जानकारी, भाई अभी गधे वाला, वो गधे वाला बोल रहा हूँ, घोड़े वाला उदाहरण पड़ा वैसा ही है। एक कुत्ता देख लिया उसने, छोटा सा मरा सा कुत्ता देख लिया, मतलब छोटा कुत्ता देखा, उसके पापा मम्मी ने बता दिया कुत्ता है, ठीक है। अब उसने देख लिया डोबरमैन, या उसने देख लिया कोई भारी भरकम शेर वाला कुत्ता, ठीक है। तो उसके जो अब जो चीज़ें चेंज हुई तो उसे क्या कहेंगे, उसे कह, कहेंगे, वो पूछ रहा है आपके सामने, तो उसे क्या कहेंगे, आत्मसात, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर पिचहत्तर देखते हैं। इस स्तर पर बच्चों के समझता यानी समझाते, तो क्वेश्चन नंबर पिचहत्तर क्या कह रहा है, इस स्तर पर बच्चा समझता है कि यदि आप एक कैंडी को छोटे टुकड़ों में तोड़ते हैं तो यह उतनी ही होगी जितनी कैंडी पूरी होती है अवस्था में। भाई इतना जब समझदार बच्चा हो जाता है तो समझदार बच्चा हो गया तो पूर्ण मूर्त संक्रियात्मक अवस्था की बात कर रहा है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स देखते हैं। गर्भधारण के दिन में बच्चे के जन्म तक की अवधि की पहचान करें, तो वो पहचान क्या होती है, वो पहचान होती है प्रवस पूर्व अवस्था, यानी कि बी आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, वसु वस्तु सहायता बाल विकास के किस चरण की प्रमुख विशेषता है? तो प्रमुख विशेषता किसकी बात कर रहा है, ये कर रहा है शैशव, यानी कि शैशव अवस्था की। ये देखिए शैशव, ठीक है, ये ही नहीं होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट देखते हैं। जीन पियाजे के अनुसार बालक का विकास में चिन्ह भाषाओं के प्रयोग और कौशल प्राप्त करता है, तो वो क्या करता है भाई, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। देखिए पूर्व संक्रियात्मक अवस्था देखिए कितने का मिला, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में मिला, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था तो मिलता ही नहीं मिलता, संवेग अवस्था भी नहीं मिलता, तो इसका ध्यान रखना दो मिलेंगे मिलेंगे। सेवेंटी नाइन देखिए, बचपन के ठीक बाद लगभग डेढ़ वर्ष की अवधि को डैश कहलाते हैं, तो क्या कहलाते हैं? तो वो होता है बच्चा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अस्सी देखते हैं, संज्ञानात्मक विकास के जीन पियाजे के सिद्धांत कितने हैं? भाई सिद्धांत बताओ, ये हैं दो, दो हैं या ज़्यादा हैं? भाई संज्ञानात्मक विकास के जीन पियाजे के सिद्धांत कितने हैं? दो। ठीक है, और चरण है चार, याद रखना। अब चरण बच्चे लगा देंगे, इसका सीधे सीधे आंसर ठोक देंगे चार, नहीं दो है इसका आंसर। चरण चार है, चरण कौन कौन से? जीरो से टू, टू से सेवन, सेवन से ट्वेल्व, ट्वेल्व से फिफ्टीन या उसके बाद तक। चलिए क्वेश्चन नंबर एटी वन देखते हैं, प्रारंभिक बालावस्था को किस रूप में भी जाना जाता है? किस रूप में जाना जाता है? तो बताइए किस रूप में जाना जाता है, तो वो होती है टॉय एज। अब मुझे एक क्वेश्चन बताइए, लिटिल टिल साइंटिस्ट किसे कहते हैं? कौन सी एज का बच्चा होता है? क्वेश्चन पूछा गया है तो इसलिए ध्यान रखना। Question number eighty sorry eighty two कहते हैं, संज्ञान के अनुसार मानसिक प्रक्रिया के संवाद विषय को चिन्हित करते हैं। तो चिन्हित करने वाली बात जब आती है तो ये याद रखना दिव, यानी कि ऑप्शन नंबर देखिए क्या हो गया, तो इसका आंसर होगा दिवा स्वपन, यानी कि देखिए कंप्यूटर में दिवा स्वपन ये है स्पेलिंग, याद रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर ये 82 था, हाँ 83, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के समृद्ध और कल्पना के विकास के लिए निम्नलिखित में कौन सी कल्पना के विकास के लिए निम्नलिखित में कौन से चरण उपयुक्त है? तो उपयुक्त कौन से चरण है? तो ये हो जाएगा पूर्ण संक्रियात्मक अवस्था, यानी कि पूर्ण संक्रियात्मक अवस्था पहला ही इसका आंसर हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 84 देखते हैं, बच्चे की अवस्था में परिवार के सिद्धांत को के लिए स्कीमा का उपयोग किया जाता है, तो पहचानना और उनकी नकल करना, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बाल्यावस्था, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 85 देखते हैं, निम्नलिखित में किस आयु की वृद्धावस्था वयस्कता के रूप में परिभाषित किया है? जल्दी बताइए भाई। बूढ़े यानी कि एक तरह वृद्ध अवस्था को किस तरह से प्रभावित किया है, यानी कि 80 साल से ऊपर, रिटायरमेंट की एज पता है ना आपको, वही है ये रिटायरमेंट की एज पूछी थी आपसे। क्वेश्चन नंबर 86 देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सी अवस्था तत्वों के संदर्भ में ना कि भावनाओं से, किसके बारे में बात कर रहा है? ये बात कर रहा है आपकी वयस्क और अह अवस्था। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं, 87 देखते हैं। पियाजे का मानना है कि बच्चे अपने मन के मानसिक संरचना का निर्माण करते हैं और उन्हें क्या कहा जाता है। भाई फिर आपके सामने एक क्वेश्चन आ गया और उसका आंसर क्या है, स्कीमा, यानी कि स्कीमा और स्कैफोल्डिंग जहां भी दिखाई दे आंख बंद करके लगा देना। क्वेश्चन नंबर 88 देखते हैं, समीपस्थ विकास का क्षेत्र बच्चे के सीखने की क्षमता और उन होने यानी कि उन्हें उन्हें आ, वाली यानी होने वाली वास्तविक शिक्षा के बीच में की दूरी किस अवस्था के, देखिए रुक जाइए एक मिनट, ये क्वेश्चन घुमाने फिराने वाला क्वेश्चन है तो इसलिए इसे थोड़ा सा ध्यान देंगे। समीपस्थ विकास के क्षेत्र, ठीक है, बच्चे के सीखने की क्षमता और होने वाले वास्तविक शिक्षा के बीच की दूरी, इस अवधारणा को मनुष्य वैज्ञानिक, अरे ये क्वेश्चन वो क्वेश्चन है जो बच्चों ने कंफ्यूजन में एक बार कर दिया था, ये डी ट्रिपल एस बी का क्वेश्चन है, तो डी ट्रिपल एस बी में बच्चों ने परेशान हो रहे थे और शायद ये क्वेश्चन भी अभी आया हुआ क्वेश्चन है, तो ये 22 का क्वेश्चन है शायद से, हाँ, तो ये है वाइगोस, क्योंकि डी ट्रिपल एस बी ने इस पे कर दिया था गड़बड़ का चक्कर हो रहा था कुछ उनके आंसर की में और उसमें कुछ गड़बड़ थी, तो इसलिए मुझे ये भी ये याद है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 89 देखते हैं। संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था में बच्चों को अहंकारी हो सकते हैं? अहंकारी कब होते हैं भाई? अहंकारी का आपको पता ही है, पूर्ण संक्रियात्मक अवस्था, यानी कि पूर्ण संक्रियात्मक अवस्था की बात कर गई है, अहंकारी होने की बात कही। क्वेश्चन नंबर 90 क्या कहता है, निम्नलिखित में कौन सी वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत का एक एलिमेंट नहीं है? एलिमेंट नहीं है, तो एलिमेंट कहीं क्या नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा रूढ़िवादिता, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 91 देखते हैं। 91 क्या कह रहा है, कल्पना करें कि एक छात्र ने अभी अभी मूल जोड़ में महारत हासिल करी है, यानी मूल जोड़ मतलब प्लस माइनस में हासिल करी है। इस बिंदु पर मूल घटाव उनके डैश में प्रवेश कर सकता है। इस अर्थ की उनके पास घटाव सीखने की क्षमता और सभ्यता मार्गदर्शन को, भाई इतना घुमा फिरा के जो कह रहा है कि पहले से जो, जोड़ना आ गया, फिर उसमें घटा भी जोड़ दिया उसने, तो इस सब चीज़ों को क्या कहे, यानी किस तरह से आएगा। तो एक नाम आपने सुना होगा, वो किसका है?
बताइए। अब बच्चे स्कीमा ठोक देंगे यहाँ पे, स्कीमा मत ठोकना। तो इसका आंसर हो जाएगा जोन ऑफ पार्शियल डेवलपमेंट, यानी कि ये है आपको जब आप मैथ्स की pedagogy पढ़ते हैं ना तो तब आपको क्वेश्चन मिलेगा इस तरह क्वेश्चन, यानी कि जेड पी डी का नाम सुना है, वही है जेड पी डी, ये मैथ्स की जेड पी डी में। चलिए क्वेश्चन नंबर 92 देखते हैं। संज्ञानात्मक विकास के किस अवस्था के दौरान बच्चा परिगमन तर्क के रूप से गुजरता है? तो वो हो जाता है आपका पूर्ण संक्रियात्मक अवस्था, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आ जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर 93 देखते हैं। संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था में बच्चे के रूढ़िवाद के नियम का पहल करने का असमर्थ होता है? भाई पहल करने का असमर्थ होता है तो वो हो जाएगा पूर्ण संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 94 देखते हैं। एक बच्चे को समान मात्रा में पानी के साथ दो बीकर, भाई देखिए वो वाला क्वेश्चन है, वही क्वेश्चन है, एक मिनट में खुद पढ़ लूँ। एक बराबर तुलना में लंबे गिलास में वहाँ CTET का क्वेश्चन है। देखिए ये क्वेश्चन 200 लीटर, 200 एम एल, 200 एम एल, ठीक है, यहाँ तक पानी भर दिया, इसमें यहाँ तक पानी आया। अब बच्चे पूछो कि किसमें ज़्यादा है, तो बच्चा कहेगा इसमें ज़्यादा है। ये क्वेश्चन है, ठीक है, इतना घुमा फिरा के परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन थोड़ा ध्यान से दिमाग से लगा के, तो इसमें रूढ़िवादिता मात्रा में वह समान नहीं है, उपयुक्त दृष्टि का उल्लेख करना था, यही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 95 देखते हैं। निम्नलिखित में कौन सा उपकरण या क्रियाओं का समूह जो एक शिशु शिक्षार्थ यानी स्टूडेंट को समस्त विकास के जेड पी डी में एक कार्य का सफलतापूर्ण पूर्ण करता है, तो वो हो जाएगा आपको अभी जेड पी डी पढ़ता है, अभी दोबारा फिर है तो इसमें पहाड़ यानी स्कैफोल्डिंग का नाम आ जाएगा, तो यानी स्कैफोल्डिंग ऑप्शन नंबर पहाड़ और स्कैफोल्डिंग ध्यान रखना, पहाड़ हो जाएगा। पहाड़ पर चढ़ना आपको अच्छा लगता है ना, वैसे ही स्कैफोल्डिंग और पहाड़ वही चीज़ कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 96 कह रहा है एक बच्चे के जीवन में शारीरिक शिक्षा की मुख्य की अवधि होती है तथा इस उम्र को बच्चे की उम्र मील के पत्थर या अवधि बच्चे के संरचनात्मक, भावनात्मक और सामाजिक विकास की भूमिका कहलाती है। देखिए इस तरह के क्वेश्चन आपको ले डूबेंगे, यानी कि इस तरह के क्वेश्चन जो होते हैं थोड़ा सा, और ये क्वेश्चन भी मेरे ख्याल से गलत है, एक बार मैं चेक कर लूँ तब आपको मैं बताता हूँ। हाँ ये क्वेश्चन गलत है, तो ये जिसने भी टाइप किया है गलत है, क्वेश्चन गलत है, ध्यान रखना।
जब हम पढ़ते रहते हैं थोड़ा सा इसलिए आइडिया हो जाता है कि क्वेश्चन कौन सा है, क्वेश्चन सही और कौन सा नहीं है। नाइन्टी सेवन का है, शैशवावस्था में छः वर्ष से की आयु तक वृद्धि और विकास की दर क्या होती है? तो ये होती है उल्लेखनीय रूप से तेज। भाई कुत्ते को भौंकने दीजिए, कुत्ते में मत ध्यान दीजिए, कुत्ते का काम है भौंकना और आपका काम है पढ़ना। औसत यानी औसतन दो वर्ष से बच्चे को कितनी नींद की आवश्यकता होती है? भाई फिर नींद का क्वेश्चन आ गया, नींद हमें नींद हमें आवश्यक है। क्यों आवश्यक है? पहले बच्चे को आपको पढ़ा दिया कि 18 से 22 घंटे और यानी कि इतने टाइम उसे सुलाना है हमें 18 घंटे से ऊपर, और फिर अब आ जाएगा 10 से 9 से 10 घंटे। ठीक है, याद रखना 9 से 10 घंटे और दिन में 12 घंटे की क्या छपकी। क्वेश्चन नंबर 99 क्या कह रहा है, इस अवधि में किस में बच्चे की बच्चे अभी भी एक बच्चा है लेकिन अधिक आत्मविश्वास से चल सकता है और अधिक गोल मोटर दिखाता है, तो वो क्या कहलाता है बताइए? तो वो कहलाता है टोली रूढ़ी। तो इसका आंसर क्या जाएगा टोडल रूढ़, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर सौ देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है आपका, प्रसवपूर्ण अवधि क्या है? तो प्रसवपूर्ण अवधि क्या कहलाती है? तो ये आती है गर्भ के दिनों में बच्चे के जन्म तक की अवधि कहलाती है। ठीक है, और ये क्वेश्चन आपको मिलेगा ही मिलेगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। भाई डी ट्रिपल एस बी वाले दे रहे हो तो बिल्कुल मिलेगा, अगर डी ट्रिपल एस बी वाले देख रहे हो ना, ठीक है, के वी एस वाले चांस हैं, ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। अब आपको आज सौ क्वेश्चन मिले हैं, अब सौ क्वेश्चन आपको मिले तो कुछ ना कुछ आपका भी तो कर्तव्य बनता है। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और इसके बाद मैं आपको खुद कह रहा हूँ टीजीटी के साइको के क्वेश्चन मिलेंगे, तीनों चारों पेपर जितने भी पेपर हुए हैं अभी तक 2000 के बाद के, पीआरटी के क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है, और लाइब्रेरी के, ये आपको सारे करने हैं। तो एक दिन में मतलब लगातार आपको अब मिलते चल जाएंगे, ठीक है, कल भी परसों भी इस तरह मिलते चल जाएंगे, क्योंकि अब है टाइम कम, टाइम कम है तो हमें लगातार क्वेश्चन कार्य करने हैं। चलिए आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई, वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.